नमस्कार, मैं प्रिया। आज है छब्बीस मार्च। चलिए जानते हैं बिहार की पच्चीस बड़ी खबरों को। इक्कीस दिनों तक Bharat Bandh में जरूरी सेवाएं रहेंगी जारी। कोरोना के बढ़ते असर को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बीते मंगलवार को पूरे भारत को बंद करने का आदेश जारी किया था, जिसके बाद आम नागरिकों में भ्रम का माहौल फैल गया था। हालांकि प्रशासन ने तुरंत ही लोगों के भ्रमों को दूर करते हुए यह साफ कर दिया था कि इन इक्कीस दिनों के बंद में आम नागरिकों को जरूरी सेवाएं की कोई परेशानी नहीं होगी। इसके साथ ही कई ऐसी सेवाएं भी हैं जो आपको आपके घर पर पहुंचाई जाएंगी, जिसके तहत police, home guard, civil defence, बिजली सेवा, किराना स्टोर, जल सेवा, स्वच्छता संबंधी सेवाएं, नगर निगम, यह सब आम सेवाएं आपके लिए खुले रहेंगी। Bihar Board topper बनने के बाद Neha ने I P S officer बनने की जताई ख्वाहिश। कोरोना के माहौल के बीच बीते मंगलवार को Bihar Board के इंटर की परीक्षा के परिणाम की घोषणा की गई थी, जिसके बाद साइंस स्ट्रीम की Neha टॉपर रही। Bihar Board की छात्रा Neha ने अपनी सफलता के बारे में बातचीत करते हुए बताया कि वह बचपन से ही कुशाग्र बुद्धि के मेधावी छात्र थी। उन्हें अच्छे नंबर आने की उम्मीद तो थी, लेकिन टॉपर बनने के बारे में उन्होंने कभी नहीं सोचा था। इतना ही नहीं, Neha ने आगे कहा कि वह भविष्य में I P S अफसर बनकर देश की सेवा करना चाहती है। Sakshi बने Inter Arts की स्टेट टॉपर। बीते मंगलवार रात में इंटर की परीक्षा के रिजल्ट की घोषणा कर दी गई थी, जिसमें आर्ट्स स्ट्रीम की टॉपर पश्चिमी चंपारण की योगापीठ की Sakshi कुमारी बनी है। Sakshi को इंटर परीक्षा में चार सौ चौहत्तर नंबर मिले हैं। Sakshi पढ़ाई के लिए हर दिन लगभग पंद्रह किलोमीटर साइकिल चलाकर बेतिया के कॉलेज में पढ़ने जाती थी। इतना ही नहीं, Sakshi मैट्रिक की परीक्षा में भी टॉपर रही थी। वहीं Sakshi अपनी सफलता का श्रेय अपने माता पिता एवं शिक्षकों को दे रही हैं। किसानों की खराब हुई फसलों के लिए सरकार ने जारी की पाँच सौ अठारह करोड़ रुपए। बेमौसम बरसात और बर्फ गिरने के कारण बिहार के किसानों की खराब हुई फसलों के लिए मुख्यमंत्री nitish kumar ने राशि जारी कर दी है, जिसके तहत कुल मिलाकर पाँच सौ अठारह करोड़ रुपए की राशि जारी की गई है। इसके साथ ही मुख्यमंत्री nitish kumar ने कृषि सचिव को जल्द से जल्द प्रभावित किसानों के खाते में राशि भिजवाने का निर्देश भी जारी कर दिया है। जमुई लोकसभा के लिए चिराग पासवान ने एम पी फंड में दिए एक करोड़ रुपए। कोरोना के फैलते असर के बीच जमुई लोकसभा के लिए चिराग पासवान ने एम पी फंड से एक करोड़ रुपए देने का ऐलान किया है। इतना ही नहीं, चिराग पासवान ने अपने सभी सांसदों को एक पत्र लिखकर अपने एम पी फंड में एक करोड़ की राशि देने की अपील की है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि जैसे कि आप सबको पता है कि कोरोना का असर अभी पूरे विश्व के साथ साथ हमारे देश भारत में भी फैल गया है। ऐसी स्थिति में हम सभी की जिम्मेदारी और ज्यादा बढ़ गई है, जिसको देखते हुए आप सभी से मैं अनुरोध करता हूँ कि जल्द से जल्द अपने एम पी लैंड से एक करोड़ रुपए अपने लोकसभा क्षेत्र में दे और आर्थिक परेशानियों का सामना कर रहे लोगों की मदद करें। कोरोना के बीच chaitra navratri हुआ शुरू। कोरोना इस समय में भारत में तेजी से अपने पैर पसार रहा है, वहीं जिसके लिए सरकार भी कई सारे कदम भी उठा रही है। वहीं इन सब के बीच बीते बुधवार से chaitra navratri की शुरुआत हो चुकी है। हालांकि मंदिरों में तो भक्तों की एंट्री पर पाबंदी लगा दी गई थी, मगर लोगों ने अब घरों में रहकर पूजा पाठ करने का फैसला लिया है। जहां लोगों ने कल शैलपुत्री की पूजा की है, जो कि नवदुर्गा के माता का प्रथम स्वरूप मानी जाती है।
वुहान की तर्ज पर patna में अस्पताल बनवाएगी नीतीश सरकार। भारत में कोरोना तेजी से फैलता जा रहा है, वहीं बिहार में अब तक कोरोना के कुछ मामले सामने आ चुके हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए मुख्यमंत्री nitish kumar ने अब एक अहम फैसला लिया है, जिसके तहत उन्होंने वुहान के तर्ज पर बिहार में अस्पताल बनवाने का आदेश जारी किया है। इतना ही नहीं, patna के एन एम सी एच में केवल कोरोना प्रभावित लोगों की जांच का आदेश जारी किया है, जहां पर सिर्फ कोरोना से संबंधित लोगों का ही उपचार किया जाएगा। patna में कोरोना ने कराई ऑनलाइन शादी। कोरोना के कारण पूरे बिहार को बंद करने का फैसला जारी किया गया था। वहीं राजधानी patna समेत कई जिलों में लोगों को अब घर से भी निकलने के लिए मना कर दिया गया है। इसी बीच patna में एक अनोखी शादी देखने को मिली, जहां पर ऑनलाइन माध्यम से एक दूल्हा दुल्हन की शादी हुई है, जिसके तहत लैपटॉप पर दूल्हा देखकर दुल्हन ने निकाह कबूल किया है। यह मामला है patna के समनपुरा का, जहाँ गाजियाबाद के साहिबाबाद में दूल्हे से patna में बैठी एक दुल्हन ने ऑनलाइन शादी की है। वहीं ऑनलाइन काजी ने भी निकाह पढ़ा है। पी एम सी एच और आई जी I am S में कोरोना जांच की हो व्यवस्था, उक्त ऐलान केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने किया है, जिसके तहत उन्होंने केंद्रीय मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन से विशेष आग्रह करते हुए patna के पी एम सी एच और आई जी I am S में कोरोना संबंधित जांच करवाने की व्यवस्था जल्द से जल्द करवाने की मांग की है। बिहार सरकार ने भी इसके लिए आग्रह किया है, जिसके बाद केंद्र सरकार ने इस पर सकारात्मक फैसला लेने का भरोसा दिलाया है। इसके साथ ही केंद्रीय मंत्री ने बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे से भी चर्चा की है और बिहटा में बनने वाले अस्पताल को कोरोना के आइसोलेशन अस्पताल में तब्दील करने की बात कही है। रामविलास पासवान ने आवश्यक वस्तुओं की उपलब्धता का दिलाया विश्वास। केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान ने हाल ही में कोरोना के कारण उत्पन्न हुई स्थिति को ध्यान में रखते हुए आवश्यक वस्तुओं की बाजार में उपलब्धता को लेकर लोगों पर विश्वास दिलाया है कि सरकार इस पर अपनी नजर बनाए हुए और आने वाले समय में ऐसी किसी भी चीज की कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके लिए पासवान ने हाल ही में ट्वीट करते हुए यह लिखा है कि कोरोना के कारण उत्पन्न हुई स्थिति में तमाम आवश्यक वस्तुओं की बाजार में उपलब्ध पर सरकार की पैनी नजर है। केंद्र सरकार भी राज्य सरकार के हर कदम पर मदद कर रही है। कोरोना के बढ़ते असर को देखते हुए केंद्र सरकार ने एक दिन के अंतराल पर बैंक खोलने का किया ऐलान। कोरोना के बढ़ते असर को देखते हुए बीते दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूरे भारत को बंद करने का ऐलान किया था। इतना ही नहीं, उन्होंने यह भी साफ किया था कि इस बंद में कोई भी लोग अपने घर से बेवजह नहीं निकलेंगे। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उसके बाद बैंक से संबंधित जानकारी देते हुए यह कहा कि अब एक दिन के अंतराल पर सभी बैंक सेवाएं जारी रहेंगी। वहीं बैंक जाने वाले कर्मियों को भी एक दूसरे से दूरी बनाकर रखने की अपील की गई है। प्रधानमंत्री मोदी के फैसले का उपेंद्र कुशवाहा ने किया समर्थन। कोरोना के फैलने के लक्षण के रोकथाम के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूरे भारत में आने वाले इक्कीस दिन के लिए बंदी लगा दी है, जिसके बाद बिहार के राजनीतिक दल उनका समर्थन कर रहे हैं। रालोसपा प्रमुख उपेंद्र कुशवाहा ने हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के फैसले की सराहना की है और कहा है कि अभी सबसे ज्यादा जरूरी है कि लोग घरों में रहें। पूरा विश्व कोरोना से जूझ रहा है और भारत में भी लगातार इसके मामले बढ़ रहे हैं, इसलिए यह फैसला बेहद ही महत्वपूर्ण और जरूरी है। तेजस्वी यादव ने की आम नागरिकों से एक दूसरे का साथ देने की अपील। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ऐसे तो सरकार के हर फैसले का विरोध करते हैं, मगर कोरोना के इस घड़ी में वह सरकार की हर संभव मदद कर रहे हैं, जिसके तहत उन्होंने हाल ही में आम नागरिकों से कोरोना से निपटने के लिए एक साथ आने की बात कही है। साथ ही एक दूसरे को हर संभव मदद पहुंचाने की भी अपील की है। इतना ही नहीं, बिहार सरकार से बिहार के सभी अस्पतालों में जरूरी सामान मुहैया करवाने को भी कहा है।
बिहार बंद के फैसले में देरी पर प्रशांत किशोर ने उठाए सवाल। कोरोना के फैलते असर को देखते हुए कुछ दिनों पहले मुख्यमंत्री nitish kumar ने बिहार बंद का ऐलान किया था। हालांकि उनके इस फैसले पर प्रशांत किशोर ने अब जाकर अपनी आवाज उठाई है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि बंद का फैसला सही हो सकता है, लेकिन इक्कीस दिनों का वक्त थोड़ा ज्यादा लग रहा है। उन्होंने आगे कहा कि कोरोना से डील करने के लिए सभी राज्यों द्वारा की गई आनाकानी की वजह से इक्कीस दिनों का बंद आम नागरिकों को झेलना पड़ रहा है। इसके साथ ही प्रशांत किशोर ने ऐसे समय में आर्थिक रूप से कमजोर लोगों के हालात पर भी चिंता जताई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की घोषणा से पहले ही बिहार के इस गांव के लोगों ने एंट्री की बंद। यह वाकया बिहार के बांका जिले का है, जहां पर गांव वासियों ने ही एंट्री पॉइंट पर रोक लगा दी है। गांव वासियों की माने तो कोरोना के बढ़ते असर को देखते हुए उन लोगों ने यह कदम उठाया है। जाहिर तौर पर इस तरीके को अपनाकर वहां के लोग अपने आप को संयमित और सुरक्षित रख रहे हैं, वहीं अन्य लोग को भी सुरक्षित रहने का संदेश दे रहे हैं। वहीं हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूरे भारत में बंद का ऐलान कर दिया है। इंटर के रिजल्ट में इतने प्रतिशत छात्र हुए सफल। Bihar Board इंटर के नतीजे की घोषणा हो चुकी है। बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर ने जानकारी देते हुए बताया है कि इंटर के परिणाम सीधे साइट्स पर जारी कर दिए गए हैं। इस बार कॉमर्स, साइंस, आर्ट्स स्ट्रीम में कुल मिलाकर अस्सी दशमलव चार चार प्रतिशत पास हुए हैं। पिछले साल उनासी दशमलव सात छह प्रतिशत बच्चे पास हुए थे। पिछले साल उनासी दशमलव सात छह प्रतिशत छात्र पास हुए थे। Bihar Board के inter results में हर साल सुधार हो रहा है। जहां रिजल्ट तैयार करने में नए सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल हो रहा है, वहीं हर साल उत्तीर्णता का प्रतिशत भी बढ़ रहा है। सभी राशन कार्ड धारक परिवार को बिहार सरकार देगी एक हजार रुपए। कोरोना के बढ़ते असर को देखते हुए nitish kumar ने यह फैसला लिया है कि सभी राशन कार्ड धारी परिवारों को एक हजार रुपए की राशि दी जाएगी। सरकार ने तेईस मार्च को यह फैसला किया था कि सभी नगर निकाय क्षेत्रों और प्रखंड मुख्यालयों की पंचायतों में रहने वाले राशन कार्डधारी परिवारों को एक हजार रुपए की मदद दी जाएगी। महावीर मंदिर प्रशासन भी मदद के लिए आए आगे। कोरोना के बढ़ते असर को देखते हुए बिहार में कोरोना की स्थिति से बचाने के लिए जगह जगह से मदद आने शुरू हो गए हैं। इसी क्रम में अब महावीर मंदिर प्रबंधन ने भी मदद के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया है, जिसके तहत महावीर मंदिर प्रबंधन समिति ने मुख्यमंत्री राहत कोष में एक करोड़ देने का ऐलान किया है। वहीं patna जंक्शन स्थित महावीर मंदिर की बात करें तो कोरोना के बढ़ते असर को देखते हुए पहले से ही इस मंदिर को बंद कर दिया गया है। संजय जायसवाल ने सभी कर्मियों को बोनस देने का किया ऐलान। कोरोना के बढ़ते असर को देखते हुए पूरा देश वर्तमान समय में एकजुटता दिखा रहा है। वहीं भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने भी कोरोना के से सामना करने के लिए लोगों से जन समर्थन मांगा है। इतना ही नहीं, उन्होंने ज्यादा दाम में बेच रहे सामान वाले दुकानदारों को भी खूब खरी खोटी सुनाई है। इसके साथ ही उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों से अपने क्षेत्र में लोगों को जागरूक करने का भी ऐलान किया है। इसके लिए उन्होंने सभी कार्यकर्ताओं को बोनस देने का भी ऐलान किया है। बिहार में दो I P S अधिकारियों का हुआ तबादला। बिहार में दो I P S अधिकारियों का तबादला कर दिया गया है। सिर्फ इन दोनों ही I P S अधिकारियों का नहीं बल्कि तेरह डी एस पी का भी तबादला किया गया है। खबरों की माने तो दो हज़ार सत्रह बैच के I P S अधिकारी विनीत कुमार को अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी दानापुर के पद पर तैनात किया गया है। इसके अलावा दो हज़ार सत्रह बैच के ही अम्बरीश राहुल को अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी बाढ़ के पद पर तैनात किया गया है, जिसकी जानकारी गृह मंत्रालय ने खुद अधिसूचना जारी करके दी है।
कोरोना से निपटने के लिए अब मुख्यमंत्री nitish kumar मुखिया जी को भी देंगे टास्क। कोरोना से निपटने के लिए वर्तमान समय में बिहार सरकार पूरी प्रतिबद्धता के साथ काम कर रही है। वहीं अब मुख्यमंत्री nitish kumar ने लोगों को कोरोना के बारे में जागरूक करने के लिए बिहार के मुखिया को भी शामिल करने का ऐलान किया है, जिसके तहत मुख्यमंत्री nitish kumar ने सभी गाँव के मुखियाओं से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उनके क्षेत्र का जायजा लिया है। साथ ही लोगों को जागरूक करने के लिए और कोरोना जैसे मामले सामने आने पर जल्द से जल्द जाँच के लिए भेजने का आदेश भी जारी किया है। विधानसभा और परिषद में चौदह अप्रैल तक हुई छुट्टी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इक्कीस दिनों के बंद के ऐलान के बाद विधानसभा और विधान परिषद में भी चौदह अप्रैल तक छुट्टी का ऐलान कर दिया गया है, जिसकी जानकारी बीते दिन सभी अधिकारी और पदाधिकारियों को दे दी गई है। वहीं दूसरी तरफ सचिवालय में ऑल्टरनेट डे पर सर्विस चालू किया गया है। हालांकि ऑल्टरनेट डे में आने वाले लोग कोरोना के बढ़ते असर को देखते हुए काफी ज्यादा परेशान नजर आते हैं। चिराग पासवान के बाद अब ram vilas Paswan और Paras ने भी एक एक करोड़ की राशि दी। कोरोना जैसी स्थिति से निपटने के लिए हाल ही में लोजपा प्रमुख चिराग पासवान ने अपने एम पी फंड से एक करोड़ देने का ऐलान किया था। वहीं अब उन्हीं के रास्ते पर चलकर ram vilas Paswan और पशुपतिनाथ Paras ने भी एक एक करोड़ रुपए की राशि देने का ऐलान जारी किया है, जिसके तहत ram vilas Paswan ने राज्यसभा सांसद निधि से बिहार के स्वास्थ्य विभाग को एक करोड़ रुपए देने की अनुशंसा की है, तो वहीं पशुपतिनाथ Paras ने सांसद निधि से एक करोड़ रुपए कोरोना जैसी स्थिति से निपटने के लिए दिया है। rabri devi ने की भोजपुरी में लोगों से घरों में रहने की अपील। बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राज्य की rabri devi ने हाल ही में कोरोना के बढ़ते असर को देखते हुए बिहार वासियों से हाथ जोड़कर भोजपुरी में घरों में रहने की अपील की थी, जिसके तहत उन्होंने कहा था कि रउआ लोगन के सहयोग अपेक्षित बा, हाथ जोड़कर विनती कर रहील बानी, घर से बाहर ना निकली। सिर्फ rabri devi ने ही नहीं, बिहार के कई विपक्षी दल के नेताओं ने लोगों से घरों में रहने की अपील की है। कोरोना की स्थिति में अस्सी करोड़ लोगों को मिलेगा दो रुपए किलो गेहूं। कोरोना की वजह से पूरी दुनिया में परेशानी का माहौल बना हुआ है, जिसका असर अब भारत में भी देखने को मिल रहा है। इसी बीच केंद्र की मोदी सरकार ने लोगों की मदद के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया है, जिसके तहत अस्सी करोड़ लोगों को अब सस्ते दर पर अनाज देने का फैसला लिया गया है। खबरों की माने तो केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर अस्सी करोड़ लोगों को सत्ताईस रुपए किलोग्राम वाला गेहूं मात्र दो रुपए किलोग्राम में देने का ऐलान किया है। वहीं सैंतीस रुपए किलोग्राम वाला चावल मात्र तीन रुपए किलोग्राम देने का फैसला लिया गया है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर्स ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर्स का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनमें है सलीम भाई, बबलू कुमार, उमेश कुमार, रवि यादव, भुवनेश्वर यादव, अमरीश कुमार, जयलाल कुमार, मीरा कुमार, संदीप कुमार, सुनील कुमार, आलोक यादव, विकी कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा इक्कीस दिनों तक किए गए बंद का ऐलान के बावजूद कुछ लोग इस नियम का उल्लंघन करते नजर आ रहे हैं। इन लोगों को आप क्या सुझाव देना चाहेंगे? कमेंट में रिप्लाई जरूर करें। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।